कोरोना महामारी से बचाव के लिए लगाए गए करफ्यू के कारण परियट नगरी मनाली में फसे कोलकाता वा पंजाब के 25 परियटकों को वन परिवहन मंत्री गोविन सिंग ठाकू ने ठाकूर कुंजलाल दामोदरी मैमोरियल चैरीटेवल टरस्ट के माध्यम से एक महीने की खादे समगरी वित्रित की गोविन सिंग छाकू ने कहा कि इस विकट स्थिती में कोई भी गरीव वा जरूरत मंद सुविधाओं से वंचित ना रहे ये सुनिश्चित करना ट्रस्ट का मुख्य उदेश है उन्होंने कहा कि ये ट्रस्ट सामाजिक उत्थान की दिशा में हर वर्ग के लोगों के लिए हर संभव सहायता प्रादान करने के लिए वचन बद है लॉकडाउन हुआ और कर्फ्यू लगने के कारण से वापस घरों को जा नहीं पाए और हमने ये कहा है कि उनके लिए भी हर प्रकार की सुरक्षा सुनिश्चित करना अवशक है और इसलिया हमने यह भी कहाए, जहाँ जहाँ पर इहां के अहां होटन वेवसाई हैं जिट जगह पर ठहरे हैं तो उनको रहने का अरिंगत बात्यों को उनको रुखने का विवस्ता की है और साथ पर हमने कहा है कि उनको राशन पानी इत्यादी की दवाईयों की समस्या नहीं आनी चाहिए तो अभी भी हम जा रहे हैं लगभग कोई 21 लोग हैं जो बंग्डाली परिवार यहां पर ठह रहे हैं तो उनके पास जो है राशनी चाहिए की समस्या लगता है तो अभी उनको भी जाकर के हम ठाकुर कुझराल गापोदी ठाकुर में मुद्मोरियोल ट्रस्ट की उसे जाकर के एक महने का राशन दे रहे हैं सिरी चैनल के लिए मनाली से शिवराम राना की रिपोर्ट